हेलो एवरीवन, वेलकम बैक। तो देखिए आज के लेक्चर में हम बात करने वाले हैं ऑन एप्लीकेशन ऑफ इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, ठीक है। तो ये इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का लास्ट लेक्चर होगा। तो फर्स्ट एप्लीकेशन आती है ऑन पोलैरिटी ऑफ बॉन्ड की जो पोलैरिटी ऑफ बॉन्ड है वो आप उससे फाइंड आउट कर सकते हो बाय इलेक्ट्रोनेगेटिविटी वैल्यूज, ठीक है। तो देखो ये पोलैरिटी वर्ड का क्या मतलब है, पोलर, ठीक है। पोलैरिटी का क्या मतलब है कि दो पोल्स जनरेट होना, पॉजिटिव और नेगेटिव। तो ये दो पोल्स होते हैं, अगर कहीं पर ये पोल्स जनरेट हो पा रहे हैं बॉन्ड में तो वो हम कहते हैं कि वो बॉन्ड पोलर है, ठीक है। तो पोलैरिटी कैसे डिफाइन करते हैं इलेक्ट्रोनेगेटिविटी से, जैसे कि कोई बॉन्ड पोलर है, पोलर बॉन्ड कब बनेगा और नॉन पोलर कब होगा, नॉन पोलर कब होगा। तो देखो जो पोलर बॉन्ड है वो कब होता है, मान लो कि ए बॉन्ड बी है, ठीक है, ए बॉन्ड बी है, तो ये पोलर कब होगा, पोलर तब होगा जब इन दोनों की जो इलेक्ट्रोनेगेटिविटीज़ है वो सेम नहीं होगी, ठीक है। पहले नॉन पोलर की बात कर देते हैं, फिर आपको ज़्यादा अच्छे से समझ आएगा। नॉन पोलर बॉन्ड कब होगा, कोई बॉन्ड नॉन पोलर कब कहलाता है, जब उन एटम्स की जो इलेक्ट्रोनेगेटिविटीज़ है वो बिल्कुल बराबर हो, ठीक है। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का क्या मतलब है कि एक, एक अपनी तरफ जिस अट्रैक्शन से खींच रहा है और दूसरा जो खींच रहा है वो क्या है, वो सेम है, क्योंकि दोनों की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सेम है। या फिर आप ये कह सकते हो कि दोनों जो एटम्स है वो क्या है, सेम है, तभी तो उनकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सेम है। तो नॉन पोलर जो बॉन्ड होता है उसमें क्या होता है, जो दोनों बॉन्डेड एटम्स है उनकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या है, सेम हो जाती है, ठीक है। तो उनमें नो पोलैरिटी, उनमें कोई भी पोलैरिटी नहीं होती। पोलैरिटी का क्या मतलब है, पॉजिटिव नेगेटिव, तो कहीं पर भी पॉजिटिव नेगेटिव नहीं जनरेट हो पाता, ठीक है। तो ये होते हैं नॉन पोलर बॉन्ड। तो यहाँ पर देखो इसकी एप्लीकेशन आ गई ना, इलेक्ट्रोनेगेटिविटीज अगर सेम है तो बॉन्ड क्या हो जाता है, नॉन पोलर। अब पोलर बॉन्ड कब होता है, जब इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस ज़्यादा होता है, when electronegativity of A is not equal to electronegativity of B. जब ये दोनों सेम नहीं होती तो क्या होता है, कुछ ना कुछ बॉन्ड में पोलैरिटी होती है, या फिर आप कह सकते हो कि जो ये इलेक्ट्रॉन है वो किसी एक एटम की तरफ ज़्यादा अट्रैक्टेड हो गए, या तो ये इलेक्ट्रॉन्स इस तरफ हो गए अगर ए की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा है बी से, या फिर ये जो शेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, क्योंकि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी में हम बात करते हैं इन शेयर्ड इलेक्ट्रॉन की, सारी कहानी इसी के अराउंड रिवॉल्व करती है। तो यहाँ पर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ऑफ बी ज़्यादा है ए से, इसीलिए जो ये पेयर है वो किसकी तरफ ज़्यादा अट्रैक्टेड है, जिसकी ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी है। तो पोलर बॉन्ड कब बनते हैं, जब दोनों की जो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस है वो काफ़ी अच्छा होना चाहिए, कुछ एक, अ, उनके पास सिग्निफिकेंट, उनके पास डिफरेंस होना चाहिए इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का, तब हम यहाँ पर यूज़ करते हैं क्या, पोलर बॉन्ड, ठीक है। वर्ड यूज़ करते हैं पोलर बॉन्ड की बॉन्ड पोलर है। अब पोलर कैसे आ गया, पोलर का क्या मतलब हो रहा है यहाँ पर, जब इनके बीच का इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस ज़्यादा है, मान लेते हैं कि ए की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा है बी से, ठीक है। तो ए अपनी तरफ इलेक्ट्रॉन को खींचेगा, ठीक है, इलेक्ट्रॉन पेयर को इस तरह से इसने अपनी तरफ खींच लिया, तो इस पे आ जाता है delta negative, some negative charge इस पे आ जाता है और यहाँ पर आ जाता है पॉजिटिव चार्ज। तो देखो पोल्स जनरेट हो गए ना, इसीलिए इस बॉन्ड को कहा जाता है पोलर बॉन्ड। तो यहाँ पर क्या होता है, पोलर बॉन्ड में होता है अनइवन डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, या फिर जो शेयर्ड पेयर है वो अनइवनली कहाँ आता है, एक की तरफ ही आता है, और यहाँ पर इवनली वो डिस्ट्रीब्यूटेड होते हैं, इवनली शेयर्ड होते हैं वो नॉन पोलर बॉन्ड में, ठीक है। तो यहाँ से बाय इलेक्ट्रोनेगेटिविटीज हम क्या बता सकते हैं, हम पोलैरिटी ऑफ अ बॉन्ड पे कमेंट कर सकते हैं। तो ज-, अ, देखो यहाँ पर पोलर बॉन्ड में क्या है, इन पोलर बॉन्ड क्या होता है, जिसमें एटम्स का अनइक्वल अट्रैक्शन हो, ठीक है, अनइक्वल अट्रैक्शन, जैसे यहाँ पर देखो ए ने ज़्यादा अट्रैक्ट कर दिया, बी उतना नहीं कर पाए, तो इसे क्या कहते हैं, अनइक्वल अट्रैक्शन। मतलब ये शेयर्ड पेयर किसी एक ही की तरफ है, या तो ये ए की तरफ है ज़्यादा या फिर बी की तरफ है। ऐसा नहीं है कि कम्प्लीटली इसी ने ही ले लिया तब तो ये बॉन्ड टूट जाना था ना, शेयरिंग है, लेकिन उसका जो झुकाव है, उसका जो अट्रैक्शन है वो टुवर्ड्स क्या है, ए ही है, और यहाँ पर बी है, किसी एक की तरफ है। So in which atoms have an unequal attraction of electrons, तो उसे कहा जाता है, उन बॉन्ड्स को कहा जाता है पोलर बॉन्ड्स, ठीक है। तो यहाँ पर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का जो डिफरेंस होता है वो क्या होता है, ज़्यादा होता है। तो एग्जाम्पल में आ जाता है जैसे एच सी एल, इनमें भी काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का सेम नहीं है। एच एफ आ गया, एन एच थ्री में जो नाइट्रोजन और हाइड्रोजन के बॉन्ड्स है वो भी क्या है, पोलर बॉन्ड्स है। तो ये सारे बॉन्ड्स क्या है, पोलर बॉन्ड्स। और नॉन पोलर में कौन से होंगे, सेम वाले, एक तो होमोन्यूक्लियर वाले हैं, होमोन्यूक्लियर डायटोमिक वाले हैं, जैसे सी एल टू हो गया, ओ टू हो गया, एफ टू हो गया, इनमें इलेक्ट्रोनेगेटिविटी एटम सेम है, दोनों क्लोरीन है, दो क्लोरीन क्लोरीन है, तो दोनों की इलेक्ट्रोनेगेटिविटीज क्या है, सेम है। यहाँ पर एक्स सी एल है, यहाँ पर एक्स सी एल है, दोनों की सेम है, तो कोई भी यहाँ पर क्या हो गए, इस केस में नॉन पोलर में जो ये शेयर्ड पेयर है वो बिल्कुल सेंटर में रहते हैं, ठीक है। और नो-, अ, जो पोलर बॉन्ड होते हैं उसमें कहाँ होते हैं, उसमें या तो ए की साइड होगी या फिर बी की साइड होगी, किसी एक एटम की तरफ ज़्यादा अट्रैक्टेड होंगे। यहाँ पर जो अट्रैक्शन है वो बैलेंस्ड है, ठीक है, इवन अट्रैक्शन है दोनों की तरफ से। So in non polar bond atoms have equal attraction for shared electrons, ठीक है। So both atoms are same, so electronegativities यहाँ पर सेम है। तो इस तरह से आप कर सकते हैं। तो चलो आगे देखते हैं percentage ionic character in polar covalent bond. So एक बात मैं आपको पहले क्लियर कर दूं, हम बात करते हैं आयनिक बॉन्ड की एंड कोवलेंट बॉन्ड की, लेकिन कोई भी ऐसा बॉन्ड नहीं है जो हंड्रेड परसेंट कोवलेंट है या फिर हंड्रेड परसेंट आयनिक है, क्योंकि जो कोवलेंट बॉन्ड हो गए उसमें सम आयनिक करेक्टर रहता है और आयनिक बॉन्ड में सम कोवलेंट करेक्टर रहता है। तो ये जो इलेक्ट्रोनेगेटिविटीज़ है ये क्या करती है, ये मेजर करती है परसेंटेज आयनिक करेक्टर कि कितना आयनिक करेक्टर है किसी एक पोलर कोवलेंट बॉन्ड में। पोलर क्यों कह रहे हैं, क्योंकि नॉन पोलर में तो आप बात ही छोड़ दो ना, वहाँ पर तो कुछ पोलैरिटी आएगी नहीं। पोलर कोवलेंट बॉन्ड है कि उसमें सम पोलैरिटी है, उसका एक्सटेंट कितना है, या फिर आप कह सकते हो उसमें आयनिक करेक्टर किसी एक पोलर कोवलेंट बॉन्ड में कितना है, वो मेजर होता है थ्रू इलेक्ट्रोनेगेटिविटी। यहाँ पर भी इसकी एप्लीकेशन आ जाती है, जैसे पॉलिंग थे, पॉलिंग ने क्या दिया था, पॉलिंग स्केल दिया था इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का, और उन्होंने डिफरेंस दिया था, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस उन्होंने वहाँ पर दिया था। तो उनके अकॉर्डिंग बाय पॉलिंग अगर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस, जैसे हम ए बी की बात कर रहे हैं, ठीक है, इस बॉन्ड की बात कर रहे हैं, if X A minus X B, ठीक है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटीज़ का जो डिफरेंस है अगर वो लेस देन 1.7 है, ठीक है, दूसरा केस है अगर वो जो डिफरेंस है वो एग्जैक्टली इक्वल है टू 1.7, और अगर ये डिफरेंस, डिफरेंस ज़्यादा है 1.7 से, फिर क्या होगा। देखो पहली बात है कि जब ये, जब ये बिल्कुल इक्वल है, जब ये बिल्कुल इक्वल है 1.7 के, तब क्या होगा, उस केस में ये देखा गया पॉलिंग के थ्रू कि जब इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस किसी भी एक बॉन्ड में जो एटम्स है उनका डिफरेंस एग्जैक्टली one point seven, one point seven आ रहा है, तो उस टाइम पे उस बॉन्ड में 50% वो बॉन्ड आयनिक है एंड वो बॉन्ड 50% क्या है, कोवलेंट है, ठीक है। तो 50-50% उसमें दोनों के नेचर हो गए जब एग्जैक्ट वैल्यू इज 1.7। और अगर इसकी वैल्यू लेस देन 1.7 होती है तो क्या होता है, उस केस में जो परसेंट आयनिक करेक्टर आपका है वो कितना हो जाएगा, आयनिक करेक्टर 50% से कम हो जाएगा। अब ऐसा क्यों हो रहा है, अगर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस कम है मतलब दोनों जो एटम्स है वो नियरली क्या है उनकी सेम सेम या फिर सिमिलर, सेम तो नहीं कहेंगे, उनकी बिल्कुल एक दूसरे के साथ साथ वाली इलेक्ट्रोनेगेटिविटीज़ है, ज़्यादा डिफरेंस नहीं है उसमें, तो वहाँ पर जो आयनिक करेक्टर है वो कम होता है। देखो आयनिक करेक्टर कब ज़्यादा होता है, जब इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस ज़्यादा होता है, जब इलेक्ट्रोनेगेटिविटी दोनों की क्या है बिल्कुल ही उनका डिफरेंस ज़्यादा है, इसकी बहुत कम है, इसकी बहुत ज़्यादा है, तो क्या हो जाएगा कि एक ही साइड इलेक्ट्रॉन्स चले जाएंगे और काइंड ऑफ वो आयनिक करेक्टर बनेगा, क्योंकि आयनिक बॉन्ड में क्या होता है, एक ही के पास इलेक्ट्रॉन्स जाते हैं, इलेक्ट्रॉन गेन होते हैं, एक लूज करता है दूसरा गेन करता है, तो काइंड ऑफ ऐसा ही सिनेरियो बनता दिखता है, ठीक है। अगर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस क्या होता है, ज़्यादा होता है, लेकिन यहाँ पर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस कम है 1.7 से, तो जो आयनिक करेक्टर है जो आयनिक करेक्टर है that is less than fifty percent और जो कोवलेंट करेक्टर है covalent character that is more than fifty percent यहाँ पर देखने को हमें मिल जाता है, ठीक है। जब ये वैल्यू लेस है, अगर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस ज़्यादा है 1.7 से ज़्यादा है तो वहाँ पर डोमिनेट क्या करता है, वहाँ पर डोमिनेट आयनिक करेक्टर करता है। जैसे मैंने आपको बताया पहले भी कि अगर आयनिक अगर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस ज़्यादा है दैट मीन्स एक एटम क्या है, हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव है, दूसरा कम है, तो जो ये शेयर्ड इलेक्ट्रॉन है वो सिंगल साइड मोर अट्रैक्टेड है, तो उसमें क्या एनहेंस होती है, क्या डोमिनेट करती है, आयनिक करेक्टर ज़्यादा होता है, क्योंकि आयंस कैसे बनते हैं, ए बी के आयंस अगर बनाने हो तो ए पॉजिटिव बी नेगेटिव इस तरह से बन सकते हैं ना। एक ने कम्प्लीटली लूज कर दिया इलेक्ट्रॉन और दूसरे ने गेन कर दिए, तो काइंड ऑफ ये इसकी टेंडेंसी रहेगी टुवर्ड्स आयनिक करेक्टर, क्योंकि ये एक ही जो एटम है वो शेयर्ड इलेक्ट्रॉन को ले रहा है और दूसरा छोड़ रहा है, ठीक है। तो जब भी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस ज़्यादा होता है तो क्या डोमिनेट करता है, आयनिक करेक्टर। सो यहाँ पर ionic character is more than fifty percent और अगर आयनिक करेक्टर बढ़ता है तो जो कोवलेंट करेक्टर होता है वो ऑटोमेटिकली क्या होता है, उसका रिवर्स होता है, वो तो कम ही होगा ना। अगर तो दोनों बैलेंस है तो 1.7 वैल्यू ले आओ नॉन मेटेलिक करेक्टर। तो देखो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी से हम metallic and non metallic character के बारे में जान सकते हैं। तो देखो जो मेटेलिक करेक्टर है, सबसे पहली बात जो मेटल्स है उनका क्या नेचर होता है, जो मेटल्स होते हैं वो क्या होते हैं, वो इलेक्ट्रॉन गिवर्स होते हैं। जैसे आप सोडियम देख सकते हो, ग्रुप वन के एलिमेंट्स देख सकते हो, वहाँ पर इजीली आयनाइजेशन एनर्जी कितनी कितनी कम होती है, इजीली इलेक्ट्रॉन वो रिमूव कर लेते हैं, तो इलेक्ट्रॉन देते हैं वो। जो नॉन मेटल्स होते हैं, नॉन मेटल्स कौन से होते हैं, जो राइट हैंड साइड पे होते हैं, पी ब्लॉक में टॉप राइट हैंड साइड पे होते हैं, वो नॉन मेटल्स हैं, वो इलेक्ट्रॉन टेकर्स होते हैं या फिर इलेक्ट्रॉन गेनर्स, ठीक है, वो इलेक्ट्रॉन का गेन करते हैं। जैसे फ्लोरीन हो गया, हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव है। तो अब यहाँ पर क्या चीज़ देखने वाली है कि अगर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या बताती है, वो तो अट्रैक्शन की बात कर रही है, तो अट्रैक्शन कहाँ हो रही है, अट्रैक्शन का क्या मतलब है, गेनिंग। गेनिंग कहाँ पर हो रही है, नॉन मेटल में हो रही है। तो जो नॉन मेटल्स है उसमें इलेक्ट्रोनेगेटिविटी नॉन मेटल्स के केस में ज़्यादा होती है। वैसे भी आप देख सकते हो पूरे पीरियोडिक टेबल में जो सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी रखता है एलिमेंट वो कौन सा है, फ्लोरीन है। तो इसका रीज़न ऐसे भी मिल गया कि इलेक्ट्रॉन गेनर्स होते हैं और अट्रैक्शन बताती है इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, तो जो नॉन मेटल्स होते हैं उनमें इलेक्ट्रोनेगेटिविटी हाई होती है, ठीक है, उनमें क्या होती है, हाई वैल्यूज होती मिलती है। वेयर एज अगर हम मेटल्स की बात करें जो कि जो कि इलेक्ट्रॉन गिवर्स होती है, इलेक्ट्रॉन देती है, तो अगर वो इलेक्ट्रॉन देने में अच्छे हैं, इलेक्ट्रॉन देने की उनकी टेंडेंसी अच्छी है, तो वो इलेक्ट्रॉन का एक्सेप्टेंस तो वो काफ़ी डिफ़िकल्टी से करेगी, उनमें कुछ अट्रैक्शन ही नहीं होगी, कुछ खास अट्रैक्शन नहीं होगी इलेक्ट्रॉन को गेन करने की, तो वहाँ पर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी जो है वो क्या होती है, कम होती है, तो इनकी लो इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी होती है, ठीक है। तो यहाँ से हमने एक जर्नलाइजेशन करते हैं कि जो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी है that is directly proportional to non metallic character, non metallic non metallic non metallic character, ठीक है। और जो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी है that is inversely proportional to metallic metallic character, ठीक है, मेटालिक करेक्टर से इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होती है। तो वैसे भी आप देख सकते हो पीरियोडिक टेबल में जब आप लेफ्ट टू राइट जाते हो, लेफ्ट टू राइट जाने पे इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बढ़ रही है और आपको पता है कि लेफ्ट, लेफ्ट टू राइट जब आप जा रहे हो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बढ़ रही है और साथ ही साथ राइट हैंड साइड पे पी ब्लॉक में क्या है, वहाँ पर नॉन मेटल्स होते हैं, ठीक है। और जो नॉन मेटल्स, जो मेटल्स है वो कहाँ पर है, वो ज़्यादातर लेफ्ट हैंड साइड पे है और वहाँ पर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या है, लेस है। तो इस तरह से भी आप देख सकते हो कि जैसे ही नॉन मेटालिक करेक्टर बढ़ता है इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बढ़ रही है, या फिर आप कन्वर्सली भी इसे कह सकते हो कि जैसे इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बढ़ रही है वैसे ही नॉन मेटालिक करेक्टर बढ़ रहा है, और जैसे ही इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बढ़ती है तो मेटालिक करेक्टर डिक्रीज होता है।
तो लेफ्ट।
लेफ्ट टू राइट जब आप पीरियोडिक टेबल में जाते हो तो वहाँ पर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी इंक्रीज करती है और नॉन मेटालिक करेक्टर इंक्रीज होता है, ठीक है। डाउन द ग्रुप जाते हो तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी वहाँ पर क्या है, वो डिक्रीज हो रही है, और वैसे ही जो मेटालिक करेक्टर है, मेटालिक करेक्टर वहाँ पर क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है, ठीक है। तो ये इन्वर्सली प्रोपोर्शनल का रिलेशन है, तो इस तरह से हम metallic character and non metallic character को भी देख सकते हैं। तो यहाँ पर कंप्लीट होता ही है इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, और मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Bye bye.